जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां दूंगा। इसमें से कुछ जानकारियां नोशनल इंक्रीमेंट के बारे में है, कुछ जानकारियां commutation को लेकर है, कुछ जानकारियां मिलिट्री सर्विस पे पर है और दोस्तों कुछ जानकारियां OROP 3 के बजट को लेकर है। तो दोस्तों ये तमाम जानकारियां आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिरी तक देखिएगा और अपने ग्रुप में भी शेयर कर दीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी अपील कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर ये वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna। दोस्तों अगर आप मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं पहली बार, तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें ताकि जो मेरे वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप वीडियोस कंटिन्यू देखते रहे। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। चलते हैं दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली जानकारी है, 2006 से पहले आए पेंशनर्स को नोशनल इंक्रीमेंट नहीं मिलेगा, जुलाई का या फिर जनवरी का। जी हाँ दोस्तों, अगर आप 2006 से पहले आए हैं और अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमें नोशनल इंक्रीमेंट मिल जाएगा कोर्ट केस करके, दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो 2006 से पहले आए हैं पेंशनर्स, उनके लिए नोशनल इंक्रीमेंट नहीं है, उनको फायदा नहीं मिल पाएगा। जो जून में रिटायर हुए या फिर जो दिसंबर में रिटायर हुए हैं, जो 2006 के बाद आए हैं या फिर 2016 के बाद आए हैं, उनको नोशनल इंक्रीमेंट का फायदा मिलेगा और वो ले भी रहे हैं कोर्ट केस करने के बाद, अगर वो जीत गए। तो दोस्तों जो 2006 से पहले आए हैं उनके लिए नोशनल इंक्रीमेंट नहीं है। अगर आप कोर्ट केस करते भी हैं, जीत भी जाते हैं, तो दोस्तों उस जजमेंट का कोई फायदा नहीं होगा। अगर आप वो जजमेंट कहीं दिखाते भी हैं, सीजीडीए में, पीसीडीए में या फिर डिपार्टमेंट में, तो उसका फायदा आपको नहीं मिल पाएगा, क्योंकि रूल्स के मुताबिक जो 2006 से पहले आए हैं उनके लिए नोशनल इंक्रीमेंट नहीं है। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। खुशखबरी, जिन पेंशनर्स के 10 साल से ऊपर हो गए हैं और रिकवरी हो रही है commutation की, केस करिए और रिकवरी रोक दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, जिन पेंशनर्स के लिए भी 10 साल से ऊपर हो गए हैं या फिर 11 साल से ऊपर हो गए हैं और उनका पैसा काटा जा रहा है commutation का उनकी पेंशन में से, यानी रिकवरी हो रही है, तो वो पेंशनर्स कोर्ट केस करिए, चाहे आप सुप्रीम कोर्ट में करें, चाहे आप एएफटी में करें या फिर दिल्ली हाई कोर्ट में करें। अगर आप कोर्ट केस करते हैं तो पहली सुनवाई में ही आपका स्टे लग जाएगा, स्टे के ऑर्डर हो जाएंगे और आपकी रिकवरी रोक दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, तो आप कोर्ट केस जरूर करें जिनके भी 10 साल से ज्यादा हो गए हैं और रिकवरी हो रही है पेंशन में से commutation की। बाकी जिनके 15 साल कंप्लीट पहले ही हो गए हैं और वो एक्सेस पेमेंट दे चुके हैं, ज्यादा पेमेंट दे चुके हैं भारत सरकार का, अभी दोस्तों उस पर कोई ऑर्डर नहीं है, लेकिन उनका भी केस बनता है, उनका भी केस बनता है कि वो भी कोर्ट केस करें और जितना भी एक्सेस पेमेंट चला गया भारत सरकार के पास commutation का, वो आप वापस लीजिए, तो उनका भी केस बनता है। तो दोस्तों वो भी अपने लॉयर से, वकील से बातचीत कर सकते हैं जिनको ऑलरेडी 15 साल हो चुके हैं, और जिनके 10 साल से ऊपर हो गए वो तो जरूर कोर्ट केस करें और जो भी आपकी रिकवरी चल रही है उसे आप बंद कराएं पेंशन में से।
चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने जारी किया डिमांड की रिपोर्ट defence pension की। जी हां दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक रिपोर्ट जारी करी थी, इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था। दोस्तों सोशल मीडिया पे यह बताया जा रहा है कि जो टोटल डिमांड बताई गई इसमें से OROP 3 का खर्चा निकाल लिया गया, कितना? 8000 करोड़। दोस्तों अभी कुछ फाइनल नहीं है कि OROP 3 का कितना बजट तय होगा। पहले सोशल मीडिया पे 6700 करोड़ भी बताया जा रहा था कि 6700 करोड़ अप्रूव होगा, लेकिन अभी तक कोई कंफर्मेशन नहीं है क्योंकि अभी OROP 3 की पब्लिकली अनाउंसमेंट नहीं हुई है। अभी कुछ नहीं पता कि OROP 3 का कितना बजट होगा। तो दोस्तों ये सब अनुमानित है कि 8000 करोड़ होगा या फिर 6700 करोड़ होगा। दोस्तों जो इन्होंने डिमांड बताई इसमें टोटल डिमांड बताई one lakh forty nine thousand two hundred five करोड़। अब दोस्तों इसमें एक अकाउंट होता है जिसे हम बोलते हैं डिपॉजिट अकाउंट। दोस्तों डिपॉजिट अकाउंट में आपके एक्स्ट्रा पैसे रखे जाते हैं जो यूटिलाइज हो सकते हैं pension में, ग्रेजुएटी में, commutation में, one rank one pension में। जी हां दोस्तों, तो दोस्तों ये जो पैसा है अलग से ये यूटिलाइज किया जा सकता है पेंशनरी बेनिफिट में, जो भी आपकी अलग-अलग चीजें होती हैं, चाहे वो लीव इनकैशमेंट हो, ग्रेजुएटी हो, pension हो, तो यूटिलाइज हो सकता है। लेकिन ये कंफर्मेशन नहीं है कि यही पैसा OROP 3 के लिए होगा। तो दोस्तों हमें तब तक वेट करना होगा जब तक कि OROP 3 release नहीं होती है, जब तक कि OROP 3 की अनाउंसमेंट नहीं होती है। तो दोस्तों ये देखने वाली बात होगी कि क्या एक्चुअल बजट तय होता है OROP 3 का। सोशल मीडिया पे बताया जा रहा है कि OROP 3 का बजट 6700 करोड़ या फिर 8000 करोड़ होगा, जैसा कि मैंने आपको इस जानकारी में बताया कि अलग से पैसा निकाल लिया है 8000 करोड़ का। अभी कंफर्म नहीं है जब तक कि पब्लिक अनाउंसमेंट नहीं होती। जी हाँ दोस्तों, जब तक कि पब्लिकली अनाउंस नहीं होगा, जब तक हमें पता नहीं लगेगा कि OROP 3 का एक्चुअल बजट क्या है। वैसे दोस्तों अगर हम arrear को हटा दें, arrear को अगर हम हटा दें तो दोस्तों ये खर्चा लगभग 10,000 करोड़ से नीचे नीचे का होना चाहिए, 10,000 करोड़ से नीचे नीचे का। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। पेंशनर्स का सवाल, क्या OROP 1, OROP 2 या फिर जब OROP 3 आएगी तो क्या उसमें हमें अलग से पता लगेगा कि हमारी मिलिट्री सर्विस पे ऐड कहां पर है? दोस्तों OROP में अगर आप टेबल देखें तो आपको अलग से पता ही नहीं लगता कि आपकी मिलिट्री सर्विस पे कितनी ऐड है। हालांकि मैंने इस पे एक पहले वीडियो भी बनाया जिसमें मैंने आपको साफ क्लियर किया है। OROP 1 में 1000 रुपए मिलिट्री सर्विस पे ऐड है, OROP 2 में 2600 रुपए मिलिट्री सर्विस पे ऐड है, और जब OROP 3 आएगी तो उसमें भी 2600 रुपए मिलिट्री सर्विस पे ऐड होगी। लेकिन अलग से इसका कोई बाइफर्केशन नहीं है, अलग से आपको दिखाई नहीं देगा कि OROP में आपका इतना msp ऐड है, अलग से वो आपको फिगर देखने को नहीं मिलेगी। हालांकि जो टेबल्स बनाई गई है, जो उसमें pension लिखी हुई है, बेसिक pension, उसको बनाने के लिए जो मिनिमम मैक्सिमम लिया है उसमें आपकी मिलिट्री सर्विस पे ऐड है। मिलिट्री सर्विस पे जोड़कर ही आपकी OROP 3 या फिर OROP 2, OROP 1 बनाई गई है। जी हाँ दोस्तों, जो भी आपकी OROP 3 आएगी उसमें भी आपकी मिलिट्री सर्विस पे ऐड होगी। तो आप अपना बिल्कुल कंफ्यूजन दूर कर लीजिए, मिलिट्री सर्विस पे आपकी इंक्लूड होगी OROP 3 में भी, OROP 1 में भी थी, OROP 2 में भी थी। आपको इसका कोई अलग से क्लैरिफिकेशन नहीं दिखेगा, कहीं आपको अमाउंट दिखेगा नहीं कि इतना ऐड कर रखा है, लेकिन वो इंक्लूड है। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करो, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि ऐसी जानकारियां अक्सर आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.